नमस्कार दोस्तों, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं यूपी बिहार स्टाइल की एक ज़बरदस्त चटनी की रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त लगती है और इसे ढाबे पे अक्सर आपने खाया भी होगा। इसे बनाने के लिए मैंने दो टमाटर लिया है, एक प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, थोड़ा सा नमक और सूखा धनिए का पाउडर। बस यही चीज़ें हमें चाहिएगी। तो सबसे पहले एक स्टील का रैक मैंने ले लिया है जिस पे हम बैंगन का भरता वगैरह भून लेते हैं। इसके ऊपर मैंने टमाटर रख दिए हैं, हरी मिर्च रख दी है और थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ। आप चाहे तो लहसुन की गांठ को भी रख सकते हैं। और हरी मिर्च को भी हमें भूनना है तो इसे हम थोड़ा सा पोक कर लेंगे। इस तरीके से इसमें जब होल हो जाता है तो जब हरी मिर्च भूनती है तो ये फट करके बाहर नहीं गिरती है, तो कोई छोटे मोटे एक्सीडेंट वगैरह होने से आप बच सकते हैं। तो इसीलिए एक फोक से आप इसे प्रिक कर लें या चाकू से थोड़ा सा कट लगा लें। अब गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है और इसे मैं अभी भून रही हूँ। तो उलट पलट करते हुए आपको इनको भून लेना है। और हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी तरीके से अगर आपको बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए लहसुन का तो आप गार्लिक का भी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ चार कलियाँ ही लहसुन की ली हैं और अच्छे से जब ये भुन जाएंगे तब हम इनको उतार लेंगे। तो टमाटर और सभी चीज़ों को उलट पलट करते हुए अच्छी तरीके से सभी साइड से हमें इनको अच्छा ब्लैक होने तक भून लेना है। इससे बहुत ही स्मोकी और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। जैसे हम चूल्हे पे भून करके बनाते हैं उसी तरीके से हम इसे गैस पे भी भून करके बना सकते हैं। तो लहसुन अच्छे से भुन चुके थे, उन्हें मैंने निकाल लिया है। अब हरी मिर्च भी लगभग भुनने ही वाली है, इन्हें भी हम थोड़ा सा उलट पलट करके भून लेंगे और फिर इसको भी हम उतार लेंगे। तो इस तरीके से जब हम इन चीज़ों को भूनते हैं तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो हरी मिर्च भी अच्छे से भुन चुकी है, इनको मैंने अभी चिमटे की मदद से उतार लिया है। तो टमाटर भी लगभग भुन चुके हैं, बस थोड़ा सा और इनके साइड्स को हम पलटते हुए अच्छे से भूनेंगे और फिर इनको उतार लेंगे। तो दोस्तों ये वाली जो चटनी है अक्सर आपने खाई होगी ढाबे पे और ये बहुत ही टेस्टी है, झटपट बन जाती है और इसे आप अपने किसी भी खाने के साथ में एंजॉय कर सकते हैं, सुबह, दोपहर या रात के टाइम पे। दाल, चावल, रोटी, सब्जी या फिर अगर आप साउथ इंडियन इडली डोसा वगैरह भी लेते हैं तो उन सब के साथ में भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। प्याज को अभी मैंने रफली चॉप कर लिया है और मैं इसे मिनी चॉपर में अभी आगे चॉप करूँगी। अगर आपके पास मिनी चॉपर नहीं है तो आप एकदम बारीक बारीक प्याज को चॉप कर सकते हैं या फिर इनको आप कूटनी में कूट भी सकते हैं, हल्का सा थोड़ा सा दरदरा सा रहे। तो ये आप देख सकते हैं हरी मिर्च और लहसुन अच्छे रोस्ट हो गए हैं और इनका बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है इस चटनी में। तो यहाँ पर मेरे पास मिनी चॉपर है तो इसमें मैं डाल रही हूँ प्याज को और लहसुन, हरी मिर्च, नमक और सूखा धनिया भी मैंने इसमें डाल दिया है। अगर आपके पास हरा धनिया हो तो आप हरा धनिया का भी यूज़ कर सकते हैं। इनको एक बार ही हम चॉप कर लेंगे।
और ज़्यादा बारीक चॉप नहीं करना है, हल्का सा ये दरदरा रहे, एकदम छोटा छोटा ये चॉप हो जाए। उसके बाद में टमाटर हम डाल देंगे। और टमाटर के ये जो ऊपर ये कालापन है, ये पूरा आपको नहीं उतारना है, थोड़ा बहुत रहेगा तभी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और टमाटर की आई भी मैंने निकाल दी है, अब बस इसे अब हम चॉप कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से इसका छिलका मैंने हटा दिया है, थोड़ा बहुत रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका टेस्ट अमेजिंग ही आने वाला है। तो ये बहुत ही इंस्टेंट वाली चटनी बनती है, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी तो है ही। और ये देखिए, इसको मैंने मोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है, क्योंकि आगे मुझे इसे मिनी चॉपर में ही डाल करके बारीक चॉप कर लेना है। अगर आपके पास कूटनी है, कुंडी है तो आप उसमें भी इसे क्रश कर सकते हैं, क्योंकि मिक्सर में डाल करके आपको इसका पेस्ट नहीं तैयार करना है। ये इस तरीके से थोड़ा सा खड़ा खड़ा सा दानेदार सा रहता है तो ही इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो मिनी चॉपर में डाल करके मैंने इसे चॉप कर लिया है और ये अभी मैं आपको दिखा देती हूँ, ये आप देख सकते हैं ये अच्छे से चॉप हो गया है। इसमें मैंने खटास के लिए थोड़ा सा नींबू का रस और डाल दिया है, तो आधा नींबू का रस मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और ये देखिए चटनी चटपटी वाली एकदम तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो इसमें ऊपर से थोड़ा सा सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन उसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आता है। अगर आपको उसका फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप यहाँ पर एक छोटी चम्मच जितना सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। और ये चटनी होगी तैयार। इसे आप रोटी, सब्जी, पराठे, पूरी वगैरह के साथ, इडली डोसे के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इंस्टेंट वाली रेसिपी है, यूनिक है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ट्राई करने के बाद में अपने फीडबैक्स मेरे साथ में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस आसान वाली रेसिपी की वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें। Thank you for watching.